दोस्तों, आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन मुकाबलों की वनडे सीरीज का पहला वनडे मुकाबला खेला जाएगा। तो क्या रहने वाली है इस मुकाबले के लिए pitch report? पिच से किन गेंदबाजों किन बल्लेबाजों को मिलेगी मदद, साथ ही कितना बनेगा स्कोर, कौन सी टीम जीतेगी मुकाबला, इसके अलावा क्या होने वाली है दोनों टीमों की फाइनल प्लेइंग इलेवन, आपकी फैंटेसी टीम में किन खिलाड़ियों को होना चाहिए, इसके साथ ही कौन से खिलाड़ी देंगे आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट, तो सब कुछ आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया यह मुकाबला जीते तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही इस मुकाबले की फाइनल फैंटेसी टीम पाने के लिए डिस्क्रिप्शन में हमने अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, वहीं पर दोस्तों आपको फाइनल टीम मिलने वाली। तो आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस मुकाबले के बारे में। दोस्तों तीन मुकाबलों की वनडे सीरीज का ये पहला वनडे मुकाबला है। अब ये मुकाबला जो खेला जाने वाला है, यह मुकाबला 17 मार्च को भारतीय समय अनुसार दोपहर एक बज के तीस मिनट से मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाने वाला है। तो कुल मिलाकर दोस्तों मुकाबला बहुत ही शानदार होने वाला है। बात करते हैं दोनों टीमों के रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में, लास्ट पांच मुकाबलों के बारे में। दोनों टीमें अपने पांच के पांचों मुकाबले जीत करके आ रही है, तो कुल मिलाकर शानदार फॉर्म में। इसके साथ ही बात करते हैं लास्ट दस मुकाबलों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में। दस में से चार में भारत को जीत मिली है, छह में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बाजी मारी है। तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया टीम का पड़ड़ा काफ़ी भारी है। बात करते हैं टीम कंपैरिजन के बारे में, तो रिकॉर्ड आपके सामने है। इसके साथ ही दोस्तों ऑन वेन्यू की बात करते हैं, ऑन वेन्यू का रिकॉर्ड भी आपके सामने है। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इस ग्राउंड के बारे में, वेदर रिपोर्ट के बारे में, फिर आपको बताते हैं pitch report के बारे में। दोस्तों वेदर रिपोर्ट की बात करें दोस्तों, जो टेम्परेचर है यहाँ पर तैंतीस दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, वहीं ह्यूमिडिटी चौंतीस परसेंट, बारिश के कोई चांस नहीं, यानी कि बिना किसी इंटरप्शन के हम लोगों को ये मुकाबला अच्छा खासा देखने को मिलने वाला है। इस ग्राउंड पर नौ मुकाबले खेले गए। फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम को यहाँ पर चौवालीस परसेंट जीत मिली, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम को यहाँ पर छप्पन परसेंट मुकाबलों में जीत मिली है। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं दोस्तों इस ग्राउंड के बारे में, जो लास्ट दस मुकाबले खेले गए हैं पिच पर किस तरीके की गेंदबाजों को विकेट मिले हैं। दरअसल दोस्तों जो लास्ट दस मुकाबले खेले गए हैं उसमें अट्ठानबे विकेट पेसर्स को मिले हैं, इकतीस विकेट स्पिनरों को मिले हैं। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये पिच पूरी तरीके से पेसर्स के लिए बनी, यहाँ पर पेसर्स को ही मदद मिलने वाली है। वहीं दोस्तों बल्लेबाजों को भी काफ़ी यहाँ पर बैटिंग करने में मज़ा आता है, क्योंकि दोस्तों ये ग्राउंड काफ़ी छोटा है और यहाँ अगर गेंद बल्ले पर आई तो गेंद सीधे छः रन के लिए बाउंड्री के बाहर जाने वाली है। ग्राउंड के फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर दोस्तों दो सौ पंचानवे, वहीं सेकंड इनिंग एवरेज स्कोर यहाँ का दो सौ छब्बीस है। तो कप्तान टॉस जीत करके यहाँ पर दोस्तों पहले गेंदबाजी ही करना चाहेंगे, क्योंकि दोस्तों इस ग्राउंड पर चेस करना थोड़ा आसान हो जाता है। हालांकि दोस्तों फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर ज़्यादा है, लेकिन चेस करना थोड़ा आसान होता है। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया टीम की फाइनल प्लेइंग इलेवन के बारे में। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से इस मुकाबले में खेलने वाले हैं David Warner, Travis Head, Mitchell Marsh, इसके साथ ही Steven Smith, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, Alex Carey, इसके अलावा दोस्तों मिचेल स्टार्क और इसके साथ ही एस्टन आगर, सीन एबर्ट और इसके साथ ही एडम जम्पा खेलने वाले। तो ये होने वाली है ऑस्ट्रेलिया टीम की प्लेइंग इलेवन। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ियों के प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों तो रिकॉर्ड आपके सामने है। तो डेविड वार्नर की बात करें दोस्तों, एक सौ इकतालीस मुकाबलों में छः हज़ार सात रन एवरेज ठीक ठाक है। रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी गजब का है दोस्तों, आपके लिए मस्ट विन पिक होने वाले हैं। इसके साथ ही ट्रेविस हेड का भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, आपके लिए ये भी बहुत ही मस्ट विन पिक होने वाले। इसके साथ ही मिचेल मार्श की बात करें दोस्तों, मिचेल मार्श आपको गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी से भी बैकअप दिलाते हैं, एवरेज ठीक ठाक है, इकोनॉमी भी ठीक ठाक है। स्टीवन स्मिथ आपके लिए मस्ट विन पिक होने वाले हैं दोस्तों। रिसेंट फॉर्म लास्ट मुकाबला जो खेला वहां पर इक्कीस, उससे पहले चौरानबे, अस्सी, एक सौ पाँच और एक सौ, हर मुकाबले में बड़ी पारी खेलते हैं। इवन आप कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर चुन सकते हैं। ग्लेन मैक्सवेल की बात करें दोस्तों, बल्लेबाजी से कुछ अच्छा अच्छा प्रदर्शन है नहीं, इसके साथ ही गेंदबाजी से भी कुछ अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है। तो दोस्तों अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तो इन्हें आप छोड़ करके चल सकते हैं। हालांकि दोस्तों मस्ट बिन पिक होने वाले सभी लोग पिक करने वाले हैं दोस्तों, अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेने की क्षमता रखते हैं तो आप इन्हें छोड़ करके चल सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मार्कस स्टोइनिस के बारे में। दोस्तों खिलाड़ी शानदार हैं, लेकिन दोस्तों रिसेंट फॉर्म भी इनका ठीक ठाक नहीं है। इसके साथ ही एलेक्स कैरी की बात करें दोस्तों, बासठ मुकाबले में सोलह सौ उनतीस रन है, रिसेंट फॉर्म भी इनका भी ठीक ठाक नहीं है। दोस्तों चौथे मुकाबले की जो पारी थी वहां पर सड़सठ रनों की पारी खेली थी, उससे पहले ना उससे बाद में कोई अच्छी पारी। मिशेल स्टार्क की बात करें दोस्तों, खिलाड़ी शानदार है, हर मुकाबले में विकेट चटकाते हैं और जिस मुकाबले में दो विकेट चटका लेते हैं उसमें कम से कम और भी कम से कम तीन या चार विकेट पर पहुंच जाते हैं। तो कुल मिलाकर आपके लिए मस्ट विन पिक होने वाले। एस्टन आगर की बात करें दोस्तों, बीस मुकाबलों में अठारह विकेट चटका चुके हैं, रिसेंट फॉर्म काफ़ी खराब है तो इन्हें आप छोड़ करके चल सकते हैं। सीन एबट की बात करें तो आठ मुकाबलों में नौ विकेट हैं, पिछले लास्ट मुकाबले में एक, उससे पहले दो, फिर दो, फिर जीरो और फिर जीरो। यहाँ पर एडम जंपा की बात करें दोस्तों, लास्ट मुकाबले में चार, उससे पहले चार, फिर चार और फिर एक, उससे पहले पाँच। तो कुल मिलाकर बहुत ही शानदार खिलाड़ी, तो आप अपनी टीम में इनको लेकर के चल सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंडिया टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में। दोस्तों इंडिया की तरफ से बात करते हैं ओपनिंग जोड़ी के बारे में, तो शुभमन गिल, ईशान किशन, इसके साथ ही विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, के एल राहुल, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, वाशिंगटन सुंदर, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी, युजवेंद्र चहल। तो ये होने वाली है इंडिया टीम की प्लेइंग। अब बात करते हैं इंडियन खिलाड़ियों के प्लेयर वाइज परफॉर्मेंस के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं शुभमन गिल के बारे में। दोस्तों खिलाड़ी शानदार है, एवरेज भी ठीक ठाक है। अभी इक्कीस मुकाबले खेले, बारह सौ चौवन रन बना चुके हैं, तिहत्तर पॉइंट सात का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म काफी कमाल का है, एक सौ बारह, इसके साथ चालीस और दो सौ आठ, एक सौ सोलह और इक्कीस। तो दोस्तों बहुत ही शानदार पिक होने वाले, आप कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर इनको भी देख सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं ईशान किशन के बारे में। तेरह मुकाबले में पाँच सौ सात रन, एवरेज ठीक ठाक है, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। इसके साथ विराट कोहली दोस्तों मस्ट विन पिक होने वाले हैं दोस्तों आपके लिए। इसके साथ ही दोस्तों सूर्य कुमार यादव, सूर्य कुमार यादव दोस्तों बीस मुकाबले खेले, टी ट्वेंटी के शानदार खिलाड़ी, वनडे क्रिकेट में उतना अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं, तो दोस्तों इन्हें आप छोड़ करके चल सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों बात करते हैं के एल राहुल के बारे में। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है दोस्तों, लास्ट मुकाबले में सात, उससे पहले चौंसठ।
इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं के एल राहुल के बारे में। इक्यावन मुकाबले खेल चुके हैं, अठारह सौ सत्तर रन है, चवालीस पॉइंट बावन का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म की बात करें लास्ट मुकाबले में सात, उससे पहले चौंसठ, फिर उनतालीस, फिर आठ, फिर चौदह, तो कुल मिलाकर दोस्तों लगातार दो मुकाबलों में बड़ी पारी खेलते हैं। इसके बाद लगातार दो तीन मुकाबलों में फ्लॉप होने वाले हैं। इसके साथ ही हार्दिक पांड्या कप्तान रहने वाले, हर मुकाबले में शानदार प्रदर्शन करते हैं और गेंदबाजी भी कम से कम अपने कोटे के आठ नौ ओवर यहाँ पर करने वाले हैं। बल्लेबाजी से भी बैकअप देंगे, गेंदबाजी से भी आपको बैकअप देने वाले हैं, तो मस्ट बिन पिक होने वाले हैं। रविंद्र जडेजा की बात करें दोस्तों, ये भी आपको गेंदबाजी और बल्लेबाजी से बैकअप देने वाले हैं, अच्छी पिक हो सकते हैं। इसके साथ ही वाशिंगटन सुंदर की बात करें, बल्लेबाजी और गेंदबाजी से बैकअप देने वाले हैं, खिलाड़ी शानदार है, टीम अगर फंसती है तो उन्हें निकाल कर ले जाते हैं। इसके साथ ही मोहम्मद सिराज शानदार पिक होने वाले दोस्तों, पिच भी पेसर्स को मदद करते हैं, खिलाड़ी भी शानदार हैं तो इनको मदद करने वाले मोहम्मद शमी भी आपके लिए मस्ट बिन पिक हो सकते हैं दोस्तों, अगर आप लेना चाहते हैं। इसके साथ ही युजवेंद्र चहल, दोस्तों युजवेंद्र चहल खिलाड़ी शानदार हैं दोस्तों, रिसेंट फॉर्म की बात करें, एक से पहले दो, फिर एक, फिर दो, फिर एक, तो कुल मिलाकर एक मुकाबले में एक विकेट चट करते हैं, उससे के बाद दो, फिर एक, फिर दो, तो इस मुकाबले में हमारी प्रिडिक्शन यही कह रही है कि युजवेंद्र चहल दो विकेट चटकाकर आपको देने वाले हैं। दोस्तों ये हुए खिलाड़ियों के परफॉर्मेंस। अब बात करते हैं कि इस परफॉर्मेंस के आधार पर अपनी टीम के बारे में। दोस्तों अभी यही टीम होने वाली जो आपकी स्क्रीन पर नजर आ रही है। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। अब टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है और उसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहीं पर आपको टीम मिलने वाले। आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी पसंद है, पसंद लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।